नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Dermaz oc cream के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे, इस्तेमाल करने का तरीका जानेंगे और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए ये भी इस विडियो में जानेंगे। तो विडियो को पूरा देखिएगा, लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए Subscribe, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच करना ना भूलेगा। तो दोस्तों, Dermaz oc cream आती है मेडले कंपनी की और इसमें जो सॉल्ट है वो है itraconazole, ofloxacin, ornidazole and clobetasol propionate cream. तो दोस्तों, इसका उपयोग दाद, खाज, खुजली, फोड़ा फुंसी, त्वचा की विभिन्न समस्याओं में उपयोग किया जाता है और ये तुरंत असर करती है। और जो इसका एमआरपी है वो है नब्बे रुपये, लेकिन ये एक जेनरिक दवाई है तो थोड़ा कम प्राइस में आपको मिल सकती है। ये एंटी फंगल और एंटी माइक्रोबियल है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके यूजेस की, किस किस काम में उपयोग की जाती है। वैसे तो मैंने ऊपर जो लिखा हुआ है वो बता ही दिया है, तो और भी इसके फ़ायदे हैं, जैसे कि पुराना दाद, खाज, खुजली और चर्म रोग किसी भी प्रकार का, जांघों के बीच की दाद, खाज, खुजली, फंगल इन्फेक्शन और कील मुहासों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चेहरे पे छोटे-छोटे दाने हैं तो उसमें भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं तो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका उपयोग रिंग वॉर्म, जो चकत्ते होते हैं, दाद वाले फैलते हैं जो, उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गुप्तांगों में कोई भी इन्फेक्शन हो गई है उसमें भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। थ्रश की प्रॉब्लम, बेड सोर और फोड़े फुंसी, लाल चकत्ते जैसी हर प्रकार की चर्म रोग में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसको जो लगाने का तरीका है, सुबह शाम लगाया जाता है और लगातार इसको इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि पंद्रह बीस दिन तक आप इसका नॉर्मल इस्तेमाल कर सकते हैं। और ज़्यादा अगर इन्फेक्शन है तो आप ज़्यादा डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें। दस दिन बारह दिन तो आप इसको नॉर्मल इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अगर ज़्यादा इससे ज़्यादा इस्तेमाल करना है अगर, तो फिर भी आप इसको डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। जैसे कि इसको लगाने से अगर आपको त्वचा पे रेडनेस हो जाती है, जलन होती है और खुजली होने लगती है उस जगह पे इसको लगाने से, या फिर दाने निकल आते हैं इसको लगाने से, तो आप इसे तुरंत बंद कर दीजिएगा और अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा, ठीक है। और इसका उपयोग जो लड़के और लड़कियां हैं वो रंग साफ़ करने के लिए भी करते हैं, यानी कि जो दाग धब्बे होते हैं वो ठीक हो जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि चेहरा जो है साफ़ साफ़ दिखने लगता है, गोरा दिखने लगता है। तो उनको ज़्यादा दिन इसका इस्तेमाल रेगुलर नहीं करना चाहिए कि समझ लो वो इसको लगातार महीने, छः महीने, दो महीने, तीन महीने ऐसे इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा कि जो स्किन होती है वो पतली होती जाती है और फिर बाद में ये जो स्किन से जो जलन वगैरह होने लगती है, रेडनेस हो जाती है उस जगह पे, तो उसमें काफ़ी दिक्कत आती है और छोड़ देने के बाद फिर वैसे ही आपकी जो स्किन हो जाती है। तो इसे आप उस तरीके से इस्तेमाल ना करें, इसको दवाई की तरह इस्तेमाल करें और डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये था इसका पूरा रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।